हेलो बच्चों, आइए CLASS-11 में PHYSICS में हम PROJECTILE MOTION से एक सवाल देख रहे हैं, जिसमें सवाल है ऊंचाई कैपिटल एच की एक मीनार से चाल यू से एक कण को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका जाता है। कण को पृथ्वी तक गिरने में लगा समय उसके उच्चतम बिंदु तक पहुंचने के समय का एन गुना है। एच, यू तथा एन में संबंध बताइए। तो आपसे सवाल किया गया है कि कैपिटल एच ऊंचाई का एक मीनार है और इसके शीर्ष से यू वेग से एक पिंड फेंका जाता है और कहा गया है कि इस मीनार की चोटी से पृथ्वी सतह तक आने में जो समय लग रहा है वो इस उच्चतम बिंदु तक पहुंचने में लगे समय का एन गुना है। अगर इस शीर्ष से उच्चतम बिंदु तक पहुंचने में लगा समय टी वन मान लें और पूरा समय यहाँ से लेकर के यहाँ तक टी मान लें, तो आपके सवाल में दिया है कि जो टी होगा वो टी वन का कितने गुना होगा, एन गुना होगा। तो आपसे पूछा गया है एच, यू और एन में संबंध पूछा गया है। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि इस शीर्ष से इस पृथ्वी सतह तक आने में जो समय लगा है वो टी है। तो इस टी के लिए आप ऊर्ध्वाधर गति नीचे की तरफ देखेंगे तो नीचे की तरफ परिणामी विस्थापन क्या है, कैपिटल एच। तो आप एच को लिख देंगे कैपिटल एच और यहाँ से यहाँ तक पृथ्वी सतह तक आने में जो टोटल टाइम लगा है उसको आप टी की जगह टी लिखेंगे। और चूंकि परिणामी रूप से पिंड नीचे की ओर आ रहा है और वेग आपका ऊपर की ओर है, तो इस वेग u को ऊपर की ओर प्लस माने तो नीचे की ओर माइनस मान लेंगे। तो यहाँ पर u equal to क्या हो जाएगा, माइनस you. क्यों? क्योंकि पिंड को फाइनली नीचे की ओर आना है और वेग ऊपर की ओर दिया है, तो नीचे की ओर वेग जो होगा वो u का निगेटिव हो जाएगा, यानी माइनस you हो जाएगा और g का मान आपके सामने रहेगा। अब यहाँ से आप फार्मूला लगाएंगे कि h बराबर U T plus half G T square और h की जगह लिखेंगे कैपिटल H बराबर u की जगह माइनस you लिखेंगे, minus U into T plus half G into T square. अब यहाँ से हम t is equal to सवाल में ही दिया है कि इस हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंचने में जो समय टी वन लगा है उसका एन गुना। तो पहले हम टी वन का मान निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर ऊपर की ओर जाने पर वेग यू है और हाईएस्ट पॉइंट पर वेग क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो हाईएस्ट पॉइंट के लिए v equal to क्या हो जाएगा, जीरो, और u आपको दिया हुआ है तो एक समीकरण लगाएंगे v बराबर u minus G T से। तो v हो गया जीरो, u का मान अपने पास u रखा है और g into T, यहाँ से t equal to क्या हो जाता है, u अपान g। हम यहाँ से यहाँ तक कि t को टी वन के रूप में लिखे हैं तो यहाँ टी वन हो जाएगा, टी वन हो जाएगा, टी वन हो जाएगा। तो टी वन का मान हो गया u अपान जी। अब यहाँ से इस इक्वेशन से t का मान क्या हो जाएगा, t is equal to क्या लिख देंगे, t is equal to n into u upon g। इस t का मान इस इक्वेशन में रख दीजिए, क्या हो जाएगा, capital H is equal to minus u into t की जगह n u upon g plus half g into t की जगह फिर लिखेंगे एन यू अपान जी का होल स्क्वायर। इसको हम हल करते हैं तो क्या हो जाता है, capital H is equal to minus N U square upon g plus N square U square upon twice g, g square, और ये जी जी से कटेगा तो क्या बच जाएगा, केवल जी बच जाएगा। यहाँ पर जी स्क्वायर होगा और जी स्क्वायर में से एक जी इससे कट जाएगा तो केवल जी बच जाएगा। अब यहाँ से क्या हो जाता है आपका capital H equal to U square upon g यहाँ भी है और यू स्क्वायर अपान जी यहाँ भी है, एन यहाँ भी है, एन यहाँ भी है, तो आप N U square upon g common ले लीजिए। यहाँ से बच जाता है माइनस वन और यहाँ से बच जाता है प्लस एन बाई टू, और इसको जब हल करेंगे आप तो कैपिटल एच इक्वल टू आ जाता है N U square upon twice g, ये टू नीचे रहेगा तो यहाँ से हो जाता है एन माइनस टू, और इसको जब हम इस टू जी एच को इधर लाते हैं तो क्या हो जाता है, twice g H equal to N U square और एन माइनस टू। ये हमारा एच एन और यू में संबंध है। तो ये हमारा सवाल था। सबसे पहले आप क्या किए कि यहाँ से यहाँ तक का पूरा समय टी मान लिए और आपके सवाल में दिया है कि यहाँ से यहाँ तक का समय, सिर्फ उच्चतम बिंदु तक पहुँचने का समय जो टी वन है और पूरा समय जो टी है उसमें संबंध है T equal to N into T one. यहाँ से उच्चतम बिंदु पर वेग v इक्वल टू जीरो होता है और यहाँ पर वेग u है, तो यहाँ से यहाँ तक के जाने का समय अगर निकालना चाहें तो v equal to U minus G T one से v का मान zero, u minus G T one करके T one equal to U upon G लिख देंगे और इसी इक्वेशन में t का मान रखेंगे n इंटू टी वन की जगह u अपान जी, तो यहाँ से t का मान मिल गया। अब हम फाइनली विस्थापन देख रहे हैं कि इस चोटी से अंत में पृथ्वी सतह पर पिंड आ रहा है, तो विस्थापन जो होगा वो कैपिटल एच हो जाएगा। यहाँ से यहाँ तक का समय हमने टी लिया है और वेग ऊपर की ओर यू है तो नीचे की ओर माइनस यू होगा, क्योंकि अंत में पिंड नीचे की ओर आ रहा है तो यू की जगह माइनस यू रखेंगे, तो यहाँ पर यू की जगह माइनस यू रखें, समय टी माने हैं और एच की जगह कैपिटल एच रखिए और जी आपको दिया हुआ है। तो इस इक्वेशन में इन सब का मान रखते हुए आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारा संबंध आ जाता है twice G capital H equal to N U square bracket में एन माइनस यू. तो ये हमारा सवाल था, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। इसी तरह के और भी सवाल को लेकर के हम आते रहेंगे। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।